नमस्कार, मैं हूं काजल मिश्रा, स्वागत है आपका N1Live पर। आइए नजर डालते हैं हिमाचल प्रदेश की मुख्य खबरों पर। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने दिया बयान कि हाल ही में हुई भारी बारिश के कारण प्रदेश में कई सड़कें हुई क्षतिग्रस्त और निजी एवं सार्वजनिक संपत्ति को हुआ है भारी नुकसान, लेकिन अब हम स्थानीय निवासियों पर्यटकों को करते आश्वस्त कि राज्य में सड़कों को काफी हद तक कर दिया गया है बहाल तथा प्रदेश में पर्यटकों के लिए सुरक्षित आवागमन किया गया है सुनिश्चित। चौदह सितंबर को प्रस्तावित कैबिनेट बैठक में हिमाचल प्रदेश में सैंतालीस सौ प्री प्राइमरी शिक्षकों की भर्ती का हो सकता है फैसला। शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने विभागीय समीक्षा बैठक में अधिकारियों को इस संबंध में प्रस्ताव बनाने में तेजी लाने के दिए निर्देश। वाईएस परमार ऋण योजना और Rajiv Gandhi day boarding school योजना को लेकर भी शिक्षा मंत्री ने लिया अपडेट। मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के सुलह विधानसभा क्षेत्र के दौरे के दौरान स्थानीय विधायक व पूर्व विधानसभा अध्यक्ष विपिन सिंह परमार ने सुलह मंडल भाजपा के पदाधिकारियों व कार्यकर्ताओं की उपस्थिति में सीएम को सौंपा ज्ञापन। इसके जरिए उन्होंने प्रदेश व अपने विधानसभा क्षेत्र में बारिश के कारण आपदा प्रभावितों की जल्द और समुचित सहायता किए जाने की भी सीएम से की मांग। राजधानी शिमला में कूड़ा शुल्क का भुगतान करने के बावजूद हजारों भोक्ताओं को फिर से जारी हो रहे कूड़े के हजारों रुपए के बिल। कई लोगों को उनके खाली पड़ी जमीन के नाम से भी कूड़े के बिल कर दिए गए हैं जारी। नगर निगम आयुक्त ने शिकायतें आने के बाद मामले पर शुरू की है जांच। राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने बीते जुलाई माह में सेब को खड्ड में बहाने वाले रोहड़ू क्षेत्र के बागवान पर लगाया एक लाख रुपए का जुर्माना। दिए गए नोटिस में प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने एनजीटी के 2013 के आदेशों के साथ साथ पर्यावरण संरक्षण कानून का भी दिया है हवाला। विश्व धरोहर कालका शिमला रेलवे ट्रैक पर कालका से कोटी के बाद अब सोलन तक ट्रैक बहाली का शुरू हो गया कार्य। इसके लिए रेलवे बोर्ड की टीम ट्रैक पर युद्ध स्तर पर कर रही है कार्य। कोटी से सोलन के बीच है कई ऐसी जगह जहां पर हवा में लटक रहा है ट्रैक। 12 सितंबर तक कार्य पूरा करने का किया गया है दावा। चंडीगढ़ से मनाली जाने वाले पर्यटकों को मंडी पंडोह के बीच सड़क बंद होने से नहीं होना पड़ेगा परेशान। लोक निर्माण विभाग ने चैल चौक पंडोह सड़क को विकल्प मार्ग के रूप में तैयार करने की शुरू की है कवायद। विभाग ने केंद्र सरकार को भेज दी है उनचालीस करोड़ रुपए की डीपीआर स्वीकृति मिलने के बाद इस सड़क को चौड़ा करने का शुरू कर दिया जाएगा कार्य। किन्नौर जिला के निगुलसरी के पास गुरुवार सुबह एनएच से गुजर रही पिकअप वाहन पर आ गिरी चट्टान, जिससे पूरी तरह सड़क पर बिखर गया वाहन में लदे सेब। इस दौरान कई घंटों तक एनएच रहा बंद, जिसे बाद में एनएच प्राधिकरण द्वारा कर दिया गया बहाल। एनएच प्राधिकरण ने दी जानकारी कि सड़क मार्ग बहाल होने के बाद सभी वाहनों की शुरू हो गई आवाजाही। सोलन जिला में अब भी हैं कई ऐसे राशन कार्ड लाभार्थी जिन्होंने नहीं करवाई केवाईसी। तीस सितंबर तक यह लोग अगर नहीं करवाती केवाईसी तो अस्थायी रूप से ब्लॉक कर दिया जाएगा इनका राशन कार्ड। जिला सोलन में अब तक सड़सठ प्रतिशत ही ऐसे हैं राशन कार्ड लाभार्थी जिन्होंने करवाई है ई केवाईसी। हिमाचल प्रदेश में इस बार बारिश ने बरपाया सबसे अधिक है, जिसमें राज्य को हुआ है करोड़ों का नुकसान, तो वहीं सैकड़ों लोगों ने गंवाई अपनी जान। हालांकि अब बारिश से प्रदेश को मिल गई है राहत। हिमाचल में धीमा पड़ता जा रहा है मानसून। पिछले 24 घंटों के दौरान जिला शिमला में ही हुई है हल्की बारिश। तो ये थी हिमाचल प्रदेश अब तक की मुख्य खबरें। ऐसी तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए N1Live.